तो कहानी के शुरू में हम एक लड़के Will को देखते हैं, जो रोजाना की तरह अपने स्कूल में आता है, मगर आज वो अपने स्कूल में एक लड़की को देखता है जिसको उसने पहले कभी नहीं देखा था। वो उसका पीछा भी करता है, लेकिन तभी Will की बहन उसे रोक लेती है। वो लड़की इतनी देर में वहाँ से गायब हो गई थी। Will उसका पीछा करता भागता है। अब वो लड़की उसे अपनी स्कूल बस में दिखाई देती है, जिसका स्कार्फ अब उतरते हुए बस में ही रह गया था। Will उसे अपने पास रख लेता है। अब जब वो स्कूल से वापस अपने घर पर जा रहा था तो टाउन का एक कपल Will और उसकी फैमिली को क्रिसमस की पार्टी में आने के लिए इनवाइट करते हैं। Will भी उन्हें हाँ कह देता है। इसी बीच हम दो आदमियों को देखते हैं जो कि Will पर नजर रखे हुए थे, मगर Will इस बारे में कुछ भी नहीं जानता था। अब जब वो घर आता है तो उसे अपने घर में एक सरप्राइज मिलता है। क्रिसमस के लिए उसका बड़ा भाई अपने घर आया था। उसने आते ही अपना सामान Will के कमरे में शिफ्ट कर लिया था, जिस वजह से अब Will को अपने ऊपर वाले कमरे में ही रहना पड़ता है। उसकी मॉम क्रिसमस के लिए एक बहुत बड़ा दरख्त मंगवाती हैं, जिसको वही दो आदमी लेकर Will के घर आए थे जो अब तक उस पर नजर रख रहे थे। वो उसका पीछा हर जगह पर करते हैं। वो Will के बारे में बहुत कुछ जानते थे, जैसे कि उसका नाम, उसकी बर्थडे। अब वो दोनों Will को बर्थडे विश करते हैं क्योंकि आज Will का बर्थडे था। पर वो थोड़ा हैरान था। वो सोचता है कि एक अजनबी इंसान को मेरे बारे में कैसे पता, फिर भी वो इस चीज पर ध्यान नहीं देता। अब उन्हीं में से एक आदमी Will से कहता है कि मौसम खराब होने वाला है, लेकिन बाहर तो मौसम बिल्कुल साफ था। यहाँ पर कोई भी Will की बर्थडे को सीरियस नहीं ले रहा था। सिर्फ Will की बहन ही उसे तोहफा देती है, जो कि एक घड़ी थी, जिसे देखकर Will बहुत खुश होता है। उसकी बहन उसे घड़ी पहनाकर कहती है कि आज तुम्हारा बर्थडे है, चलो कोई विश करो, एक ऐसी ख्वाहिश जिसे तुम पूरा करना चाहते हो। Will कहता है हाँ, मैं स्नोफॉल बर्फबारी देखना चाहता हूँ। इतने में Will के बड़े भाई की वीडियो कॉल आ जाती है, जो कि बाहर के मुल्क में पढ़ने के लिए गया हुआ था। उसके भाई ने उनके लिए बहुत से क्रिसमस के तोहफे भेजे थे। Will को एक पुरानी सी बेल्ट मिली थी, जिसे देखकर वो उदास हो जाता है। जब सभी सो गए थे तो Will देखता है रात को उसके घर पर स्नोफॉल हो रही थी। हैरानी की बात ये थी कि सिर्फ Will के घर पर ही थी, जिसे देखकर वो बहुत खुश था और ये सोचने लगता है कि उसकी बर्थडे विश पूरी हो गई। अगले दिन अब वो अपनी बहन के लिए क्रिसमस का तोहफा लेने जाता है, जहाँ पर दो पुलिस ऑफिसर उसे रोक लेते हैं और ये कहते हैं कि हमें तुम पर शक है, तुमने चोरी की है। वो उसे पूछताछ के लिए पुलिस स्टेशन ले गए थे। वो पुलिस ऑफिसर उससे बहुत से अजीब सवाल पूछ रहे थे। वो उससे साइन निशानों के बारे में पूछते हैं। Will देखता है कि सब कुछ अजीब हो रहा था। तभी अचानक से एक पुलिस ऑफिसर अजीब से क्रिएचर में बदल जाता है। Will ये सब देखकर घबरा गया था। वो यहाँ से भागने की कोशिश करता है। तभी वो दोनों पुलिस ऑफिसर जब उसे पकड़ने पास आते हैं, मगर Will एक ही झटके से उन दोनों को दूर कर देता है, जो काफी हैरान कर देने वाली बात थी। और इसके बाद Will किसी तरह अपनी जान बचाकर वहाँ से भाग गया था। इसके बाद हमें Will के टाउन में पार्टी का सीन दिखाया जाता है। वहाँ पर Will को स्कूल वाली लड़की जो अचानक से गायब हो गई थी, उसका नाम मैगी था। वो और वही दो आदमी मिलते हैं जो उस पर नजर रख रहे थे। पार्टी में Will का भाई मैगी से बात करता है, जिससे Will जेलस हो गया था। कहीं ना कहीं Will को मैगी अच्छी लगने लगी थी, इसीलिए वो कुछ देर के लिए घर से बाहर टहलने के लिए चला जाता है। तभी वहाँ पर एक अनजान आदमी घोड़े पर बैठा उसके पीछे पड़ गया था। वो Will से साइन के बारे में भी पूछता है, जैसा कि पुलिस ऑफिसर उससे पूछ रहे थे। अब ये कौन से साइन थे, किस साइन की लोग बात कर रहे थे, ये हमें कहानी में आगे जाकर पता चलेगा। वो Will को मारने की भी कोशिश करता है। तभी वहाँ पर बूढ़ी लेडी, उनका एक असिस्टेंट और वही दो अनजान आदमी आ जाते हैं जो अब तक Will का पीछा कर रहे थे। अब वो लोग उस राइडर घोड़सवार को वहाँ से जाने का कहते हैं और Will को बचा लेते हैं। वो राइडर जाते हुए इनसे कहता है कि अगले पाँच दिन तक darkness ही darkness होगी, यानी कि हर तरफ अंधेरा होगा। इतना कहकर वो चला गया था। Will को कुछ भी नहीं समझ आ रहा था कि उसके साथ आखिर हो क्या रहा है। अब वो लेडी और बाकी सभी Will को अपने साथ जादू से टाइम ट्रेवल करके एक खूबसूरत जंगल में ले जाते हैं, जहाँ पर बहुत ही बड़ा महल था। यहाँ पर आकर लेडी Will को बताती है कि राइडर तब तक यहाँ नहीं आ सकता जब तक कि खुद से कोई और उसे ना बुलाए, मतलब तुम यहाँ पर महफूज हो। वो सब अब Will को बताते हैं कि हम Old Ones हैं, ऐसे पुराने योद्धा जो कि लाइट रोशनी को फैलाते हैं। बहुत सालों पहले लाइट और darkness, अंधेरे और रोशनी के दरमियान में एक बहुत बड़ी जंग हुई जिसमें लाइट जीत गई। उसने darkness को हरा दिया था पर खत्म नहीं किया। अब हम उसी darkness को खत्म करने वापस आए हैं और हमें darkness को खत्म करने के लिए कुछ ऐसे साइंस निशान चाहिए जो तादाद में छह हैं। उन्हीं की मदद से darkness को खत्म किया जा सकता है। उन साइंस का मतलब एक किताब में है जो सिर्फ Seeker ही पढ़ सकता है, यानी कि किसी भी चीज की तलाश करने वाला, और वो कोई और नहीं Will तुम हो। तुम ही हो जो उन साइंस को ढूंढ सकते हो, तुम ही हमारे Seeker हो। Will को उसकी पावर्स, ताकतें उसके चौदह साल के पूरा होने पर मिलने वाली थी। अब जब Will चौदह साल का हो गया था तो उसे उसकी पावर्स मिल गई थी। Will जो चाहे कर सकता था, जैसे कि स्नोफॉल का होना। इसीलिए darkness के लोग Will की जान के दुश्मन बन चुके थे। वो राइडर जो darkness की दुनिया से था, इसीलिए Will को मारना चाहता था और साइन के बारे में भी पूछ रहा था। वो लोग Will को बताते हैं कि जो Seeker होगा वो अपने मॉम डैड का सातवां बेटा होगा। Will कहता है मैं तो अपने बहन भाइयों में छठे नंबर पर हूँ, तो मैं कैसे Seeker हो सकता हूँ। अब ये सब Will को मनाने के लिए कि वो उनकी मदद करे, लेडी उसे एक क्रिस्टल बॉल दिखाती है जिसमें Will देखता है कि अगर darkness को ना रोका तो कैसे सारी दुनिया तबाह हो जाएगी। अब खैर Will वापस से अपने घर आ गया था। जब वो अपने कमरे में आराम कर रहा था तो अचानक से उठते हुए उसका पाँव फिसल जाता है। Will डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहता था, इसलिए उसकी मॉम डॉक्टर को घर पर ही बुला लेती है। डॉक्टर कोई और नहीं बल्कि वही darkness की दुनिया का राइडर था जो Will की जान का दुश्मन बना हुआ था, जो कि अब डॉक्टर का रूप लेकर Will से मिलने आता है। वो दोबारा से Will से साइंस के बारे में पूछता है और उसने उसके पाँव को भी ठीक कर दिया था, मगर Will जब कुछ भी नहीं बताता तो वो फिर से उसके पाँव को वैसा ही करके चला जाता है। रात को Will को उसके कमरे में से एक तस्वीर मिलती है जो उसकी थी, मगर साथ ही उस तस्वीर में उसका जुड़वा भाई भी था। अब इन सब के बारे में Will अपनी मॉम से पूछता है। वो बताती है ये तुम्हारा जुड़वा भाई है जो तुमसे कुछ वक्त पहले ही पैदा हुआ था, लेकिन किसी ने इसे अगवा कर लिया। हमने इसे बहुत ढूंढा पर ये हमें कहीं नहीं मिला। यहाँ पर Will को ये बात तो पता चल गई थी कि वो अपने बहन भाइयों में सातवें नंबर पर है और वही Seeker है। Will अब टाइम ट्रेवल करके दोबारा से उसी जंगल में पहुँच जाता है। उसका पाँव भी अब ठीक हो गया था। यहाँ पर आकर लेडी का असिस्टेंट उसे बताता है कि तुम उन साइंस को पढ़ सकते हो, तुम्हारे पास एक खास ताकत है, तुम ये पता जल्दी लगा लोगे कि वो कहाँ पर है, यानी कि बहुत ताकतवर है वो। तुम हर चीज को समझ सकते हो और अपनी ताकतों से अपने दिमाग का इस्तेमाल करके एक जगह से दूसरी जगह भी जा सकते हो। हाँ, बस तुम उड़ नहीं सकते। हालांकि Will अपने अंदर इस पावर को भी चाहता था। अब खैर वो अपनी पावर का इस्तेमाल करके Old Ones की किताब को पढ़ने लगता है और उनको अब साइन के बारे में बताता है। तभी वो अपने एक लॉकेट को देखता है। Will उसको तोड़कर उसमें से पहला साइन निकाल लेता है जो कि क्रॉस का एक निशान था। अब हम एक चर्च को देखते हैं जहाँ पर बहुत से लोग बैठे इबादत कर रहे थे। Will भी वहाँ पर टाइम ट्रेवल करके पहुँच गया था। दरअसल ये बहुत सालों पीछे आ गया था, जहाँ पर सभी Old Ones वॉरियर भी पहुँच जाते हैं। यहाँ पर इनके पास एक बहुत ही बूढ़ी औरत आती है जो अचानक से इन पर सांपों से हमला कर देती है। सभी उन सांपों के नीचे फंस गए थे, मगर Will किसी तरह वहाँ से निकल जाता है और वहीं पर पड़े हुए एक ढांचे से दूसरा साइन भी निकाल लेता है। उधर दूसरी तरफ हम राइडर को देखते हैं जो किसी को बता रहा था कि Will को दूसरा साइन भी मिल गया है। घर पर Will का भाई मैगी के साथ था। अब यहाँ पर Will भी आ जाता है। वो मैगी से बात करता है। मैगी उसे जादू करके दिखाती है। Will को ऐसा लग रहा था कि वो भी Old Ones में से है, यानी कि रोशनी फैलाने वालों में से। मैगी कहती है नहीं, मैं तो तुम्हारी तरह हूँ। Will उसको उसका स्कार्फ भी वापस करता है जो उसे बस से मिला था। तभी यहाँ पर Will का भाई आ जाता है जो Will को बुरा भला सुनाकर मैगी को अपने साथ ले गया था। इस बात पर Will को बहुत गुस्सा आता है। वो बाहर जाकर इतनी जोर से चीखता है कि एक दरख्त में आग लग गई थी। ये सब कुछ अब Will की बहन भी देख लेती है। इससे पहले Will उसे कुछ समझाता, एकदम से मौसम खराब हो गया था। अब वो अपनी बहन को अंदर लेकर जाने वाला था। तभी गलत टाइम ट्रेवल करके Will अपनी बहन के साथ एक ऐसी जगह पर आ गया था जहाँ पर जंग हो रही थी। यहाँ पर कुछ वॉरियर्स योद्धा उसे पकड़ लेते हैं और पकड़कर पानी में फेंक दिया था। Will को अपनी बहन की बहुत फिक्र हो रही थी। वो वहाँ पर तीसरा साइन भी देखता है जो कि एक शील्ड पर बना हुआ था। जिस वॉरियर के पास वो शील्ड थी उसको Will की पहनी हुई घड़ी बहुत पसंद आती है। Will उस वॉरियर से ये सौदा करता है कि मैं तुम्हें अपनी घड़ी दे दूंगा, तुम मुझे अपनी शील्ड दे दो। अब यहाँ पर इसे तीसरा साइन भी मिल गया था। ये उसे लेकर अपनी बहन के साथ वापस टाइम ट्रेवल करके अपने घर आ जाता है। हम राइडर को देखते हैं जो किसी पर चिल्ला रहा था कि Will ने तीसरे साइन को भी ढूंढ लिया है, तुम अभी तक कुछ नहीं कर पाए। वो उसको बचे हुए साइन को ढूंढने का बोलता है। टाउन में भी अचानक से स्नोफॉल शुरू हो गई थी। यहाँ पर Will से मिलने उसका भाई आता है जो राइडर के कंट्रोल में था। वो उससे बाकी के साइंस के बारे में पूछता है, जहाँ पर वो उसे कुछ नहीं बताता। तभी उन दोनों में लड़ाई हो गई थी।
वो टाइम ट्रैवल करते एक पुराने से होटल में पहुंच जाते हैं, जहां पर लोग मुर्गियों की लड़ाई करवा रहे थे। इसी दौरान Will को यहां से चौथा साइन भी मिल जाता है। अब ये उसे लेता है और दोबारा से टाइम ट्रैवल करके वापस घर आ गया था। यहाँ पर Will अपने भाई को जोरदार मुक्का मारता है, जिससे वो बेहोश हो गया था। अब जब उसे होश आता है तो उस पर से राइडर का कंट्रोल भी खत्म हो जाता है। Will को चारों साइन मिल जाते हैं। वो उन सबको अपनी उसी बेल्ट में लगाता है जो उसके भाई ने उसे क्रिसमस वाले दिन तोहफे में दी थी। उधर उन्हीं अनजान आदमियों के पास राइडर जाता है जो उन पर चीलों से हमला करवा देता है। हमें ये नहीं दिखाया जाता कि वो जिंदा है या मर गए। हर तरफ तूफानी तूफान था, हर तरफ अंधेरा छा चुका था। राइडर किसी भी तरह उन साइंस को हासिल करना चाहता था जो कि Will के पास थे। तभी यहाँ पर राइडर के पास वही अनजान आदमी आता है जिसको उसने साइन को ढूंढने का कहा था। राइडर उससे कहता है कि वो साइन Will के पास है, तुम्हें उन्हें मुझ तक लाना होगा। अगर तुमने ऐसा कर दिया तो मैं भी अपना वादा पूरा करूंगा, तुम्हें हमेशा के लिए जवान कर दूंगा। और यहाँ पर हमें पता चलता है वो अनजान आदमी कोई और नहीं बल्कि असल में मैगी थी, जो कि विच एक जादूगरनी थी और वो राइडर की पावर की वजह से ही इतनी यंग, इतनी जवान थी। राइडर हर जगह पर तूफान ले आया था, बर्फबारी होने लगी थी, हर तरफ पानी भर जाता है। यहाँ पर मैगी Will से साइन के बारे में पूछती है, तभी उधर ही Will को पांचवा साइन भी नजर आ जाता है। वो मैगी को बगैर बताए वो साइन भी हासिल कर लेता है। मैगी उस पर बहुत चिल्ला रही थी। Will जब उसको ऐसे चिल्लाते हुए देखता है तो उसे भी पता चल गया था कि मैगी भी उसके दुश्मनों में से है, इसीलिए अब वो साइन को लेकर मैगी को पानी में धक्का देता है। वो जब राइडर के पास जाती है तो उसके पास कोई भी साइन नहीं था। इस बात पर राइडर को गुस्सा आ गया था। वो मैगी को एक बूढ़ी औरत में बदलकर पानी में ही मरने के लिए छोड़ गया था। अब Will दोबारा से Old Ones के साथ उनके महल में जाता है, जहाँ पर राइडर अपनी मर्जी से तो नहीं आ सकता था। अब वो Will की फैमिली की आवाजें निकालकर उसे इमोशनली ब्लैकमेल करता है, जिसमें वो कामयाब भी हो गया था। वो Will की मदद से वहाँ पर आकर सभी Old Ones को darkness की दुनिया में कैद कर देता है और Will से साइन मांगता है। Will के मना करने पर वो Will को क्रिस्टल बॉल की मदद से उसका जुड़वा भाई दिखाता है, जिसको तस्वीर में Will ने देखा था, जिसको राइडर नहीं Seeker समझकर अगवा कर लिया था। राइडर Will को भी darkness में लेकर जाने वाला था। तभी उसे याद आता है कि आखिरी साइन एक सोल रूह है जो कि वो खुद है। Will अब अपनी ताकत का इस्तेमाल करके राइडर को हरा देता है और उसने अपनी पावर से उसे क्रिस्टल बॉल में बदल दिया था। उसके ऐसा करते ही सभी Old Ones darkness की दुनिया से आजाद हो गए थे, जिनके साथ Will का भाई भी आजाद हो गया था। Will पहली बार अपने भाई को देखता है जो बिल्कुल उसके जैसा था और अब वो आजाद हो चुका था। उसे लेकर ये अपने घर आता है। सभी उन दोनों को देखकर बहुत खुश थे। Will के सभी भाई एक साथ रहने लगे थे। उसकी मॉम सबको देखकर बहुत खुश होती हैं। इसी तरह Will ने darkness की दुनिया का हमेशा के लिए खात्मा कर दिया था और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।